तो फ्रेंट्स हम आज चुके एक और न्यू वीडियो के साथ आज का वीडियो में हम करने वाला हैं CS की और RCB का प्लिइंग 11 कंपेरिजन और देखने वाला हैं कि जब भी 2023 में ये दोनों टीम एक दूसरे कामने सामने होगी तो कौन से टीम एजली जीत सकती है और कौन से टी तो यहां अगर नगत्या तो जादा से प्लेयर उसके बहुत ज्यादा एक्सप्रियंस है वह अच्छा कर चुके हैं और और अगर हम उसका रिकॉर्ड भी देखें तो ज़्यादा यह अच्छा लग रहा है बैनिस्टोक से तो मेरा पिक यहां से रहने वाला फैब्रू प्लेसी और वहां पर देख भी सकते हैं रिकॉर्ड के सबसे ज़्यादा अच्छा है बैनिस्टोक के मामले में इसके बाद प्लेसा बी नहीं हो पाए हैं और ब्राड कोली का भी फॉम भी बहुत अच्छा किया था कुछ मैचों में लाष्ट में और बिग मैच में चल रहा था जैसे सेमिछा च्छल रहा ही रने वाला है और इंडियान प्लेयर है तो ज्यादा को समझते हैं इसके बाद चार इसके बाद गर हम महीपाल नॉम्रोर का कंपेर करें सीवंदूबे से तो डिपनेटली दोनों यंग प्लेयर अच्छा कर रहें दोनों इंडियन टीम के हैं मगर यहां से मेरा पिक सीवंदूबे रहने वाला है क्योंकि सीवंदूबे के पास ज्यादा experience है और ज्यादा मैंट अच्छा खेलें और ज्यादा लंबलंब छक्क मारना था सीवंदूबे के पास इसलिए मेरा पिक यहां से सीवंदूबे रहने वाले हैं इसके बाद गार हम दिनेश कर्थी का दोनों टीम बहुत प्लेयर अच् करें तो मिडिल ओडर में यहां पर दो दो करके दोनों टीम का मिडिल ओडर इक्वाली लग रहने वाला है क्योंकि दोनों का मिडिल ओडर बहुत खतरना है इसलिए यहां पर पिक करना कोई जी बात नहीं रहने वाला फिर भी यहां से अगर देखें ऑफरवल तो दो दो पॉ अच्छे प्लेयर है आप रिकॉर्ट दोनों का देख सकते हैं लगबग दोनों का सेम रिकॉर्ट जैसा है एक का इकनोमी थोड़ा हाई है तो एक का एवरेज थोड़ा सा ज्यादा है तो यहां से मेरा फिक डेफिनेटल एक पॉइंट दोनों को देने वाला हूं अगर आप ज्यादा बिकेट लेने की कावलियत है पावर प्ले में ज्यादा बोलिंग करते हैं और शुरुवात में विकेट दिलाते हैं इसलिए मेरा पिक यहां से दिपक शिराज रहने वाला है इसके बाद हम जोड़ा से नहीं बहुत अच्छा चल रहा है और पिछला साल भी बहु यहां से अच्छा बोलिंग भी ज़्यादा अच्छा इसलिए मेरा पिक यहां से रविंद्र जड़ेज्या रहने वाला है इसके इसे जाद हम गसी जोड़ा पड़ा यहां फिल्ड पर कौन केतना परदर्शन करेगा वो तो मैच में हमें पता चलेगा और फिर भी देखें तो 6-4 से यहां पर RCB की टीम लीड में रहने वाली है और अगर यहां पर comparison का देखें तो इस वीडियो का winner रहने वाला RCB की टीम तो आप से भी को क्या लगता है कौन से टीम ज करे दो दोड़ो पता है का बच्यां है